Hello दोस्तों, welcome back to the daily dozze box. दोस्तों, लंबे समय के इंतजार के बाद आखिरकार सरकार की याचिका का डायरी नंबर आज जो है प्राप्त हो गया। दोस्तों, इस वीडियो में हम उसी केस को लेकर चर्चा करने वाले हैं, तो बने रहिएगा मेरे साथ इस वीडियो में एंड तक। मेरा नाम है राहुल चौधरी और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel daily dozze box. Channel को पहली बार विजिट किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए, और बेल आइकन ऑल पे लगा लीजिएगा ताकि मैं जो भी कोई वीडियो बनाऊं, जब भी मेरा कोई नया वीडियो आए तो आप लोगों तक उसका नोटिफिकेशन समय से पहुंच जाए। दोस्तों, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। दोस्तों, माननीय प्रयागराज हाई कोर्ट की डबल बेंच से जो आदेश तीन सौ तैंतालीस बटे दो हज़ार इक्कीस अभिषेक श्रीवास्तव एंड अदर्स और जितनी भी कनेक्टेड याचिकाएं थीं उन पर आया था, और वही आदेश जो है लखनऊ की खंडपीठ में भी फॉलो हुआ था। उस आदेश के खिलाफ, यानी कि जो एक नंबर कोर्ट ने बच्चों को प्रदान किया था, परिभाषा वाला प्रश्न जिसका ऑप्शन एक यसन मुखर्जी था, और उस प्रश्न पर जो नंबर दिया था उस प्रश्न के नंबर के खिलाफ जो है सरकार सुप्रीम कोर्ट में अपनी याचिका दाखिल कर चुकी है, जो काफ़ी समय तक डिफेक्टिव मोड में रही, लेकिन फिलहाल में उसके सारे डिफेक्ट हट चुके हैं और आज जो है उसका डायरी नंबर भी प्राप्त हो गया है। दोस्तों, सरकार की याचिका का डायरी नंबर का प्राप्त हो जाना ये बहुत बड़ी खुशखबरी है उन अभ्यर्थियों के लिए जो काफ़ी समय से इंतज़ार कर रहे हैं। एक नंबर का आदेश आए हुए काफ़ी समय हो गया है, लेकिन उस आदेश पर कोई भी अनुपालन नहीं किया गया है, ना तो आयोग के द्वारा और ना ही सरकार के द्वारा। बहुत सारी कंटेम्प्ट की याचिकाएं भी पड़ी हुई हैं और उनकी भी सुनवाइयाँ लगातार चल रही हैं। कंटेम्प्ट की याचिकाओं की सुनवाई में सरकार ने कहा कि वो लोग इस आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और सरकार सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गई। उसके बाद उनकी याचिका डिफेक्टिव मोड में रही और उन्होंने अपने डिफेक्ट भी हटवाए चार तारीख और सात तारीख को। फिलहाल में उस याचिका का डायरी नंबर आ चुका है, जो कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। ये याचिका का डायरी नंबर है। और दोस्तों, डायरी नंबर आने के साथ ही अभ्यर्थियों के मन में एक सवाल और आने लगा है कि कब तक आखिर ये सुनवाई होगी। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि बीस मई से जो है ना कोर्ट बंद हो जाते हैं। गर्मी की जो छुट्टी होती हैं, गर्मियों की जो छुट्टियां होती हैं, उनमें जो है कोर्ट अपना काम नहीं करता है। तो बीस मई जो है वो लास्ट डेट है। बीस मई के बाद कोर्ट बंद हो जाएंगे, उसके बाद जुलाई में कोर्ट ओपन होंगे। अगर बीस मई तक सुनवाई एक हो जाती है तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि जुलाई में इस जो है मुकदमे का, इस याचिका का निर्णय भी आ सकता है। दोस्तों, सरकार अगर चाहेगी तो जल्दी से जल्दी सुनवाई लगवा सकती है, और सरकार अगर ये चाहती है कि ये खेल लंबा चले तो हो सकता है सुनवाई ना भी लगे। दोस्तों, फिलहाल में इस याचिका का डायरी नंबर आते ही ये जो है चर्चा आम हो गई है कि अब जो है इस केस की सुनवाई कब तक होगी। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि बीस मई तक कभी भी सुनवाई हो सकती है।
क्योंकि बीस मई को कोर्ट बंद हो रहा है तो उससे पहले ही सुनवाई एक हो जाए तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा उन अभ्यर्थियों के लिए जो अभ्यर्थी काफ़ी समय से इंतज़ार कर रहे हैं कि कब जो है सरकार की याचिका की सुनवाई हो और कब उनको नंबर मिले। फिलहाल में एक नंबर वालों के लिए जिनको एक नंबर प्राप्त हो गया है और एक नंबर पाने के बाद वो गुणांक में आ रहे हैं, सबसे बड़ा सवाल है मेरे हिसाब से तो अड़सठ सौ जो पद थे वो अगर हो जाते तो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट रहता। उत्तर कुंजी अभ्यर्थी हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट आता क्योंकि वो गुणांक जो है नीचे आ जाता। लेकिन फ़िलहाल में अड़सठ सौ भी अधर में लटकी हुई है, तो मेरे हिसाब से अगर उत्तर कुंजी मामला पहले हल होता है तो कहीं ना कहीं वो थर्ड काउंसलिंग वाला जो गुणांक है उसको काउंट किया जाएगा, उसको लिया जाएगा, तो उस हिसाब से काउंसलिंग होगी इसमें। अगर ये मामला अड़सठ सौ से पहले जो है होता है समाप्त तो, लेकिन अड़सठ सौ के बाद होता है तो जो ग्राफ है गुणांक का वो नीचे गिरेगा और अभ्यर्थियों को फ़ायदा होगा। उसमें कुछ अभ्यर्थी और जद में आ जाएंगे और उसके करीब आ जाएंगे अपनी नौकरी पाने के लिए, अपनी नियुक्ति पाने के लिए। तो एक नंबर वालों के लिए भी कोई खतरा नहीं है क्योंकि उत्तर कुंजी लीगल टीम का काफ़ी अच्छा काम है और उन्होंने बहुत सारी कैविएट्स भी दाखिल कर रखी हैं। कैविएट का मतलब तो आप समझते ही होंगे कि किसी भी केस में जब भी कोई कैविएट दाखिल की जाती है तो कैविएटर को भी सुना जाता है। वहाँ पर बिना कैविएटर को सुने उस याचिका को हल नहीं किया जाता, उस याचिका का सोल्यूशन नहीं निकल के आता है बिना कैविएटर के सुने हुए। दोस्तों तो ये थी आज की अपडेट कि सरकार का जो है डायरी नंबर आ गया है और सुनवाई किसी भी दिन हो सकती है इस वीक में। बीस मई से कोर्ट बंद हो रहा है तो I hope कि बीस मई तक जो है आप लोगों की सुनवाई हो जाए और आप लोगों को एक बहुत बड़ी खुशखबरी ज़रूर मिले। दोस्तों तो ये थी आज की अपडेट। चैनल को पहली बार विजिट किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। ऐसी अपडेट्स आप लोगों के लिए समय समय पर लेके आता रहता हूं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए ख्याल रखिए। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।